नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। गांव में कम रेट में मिलेगा high speed internet, KK Pathak ने दी राहत, सरकारी विद्यालयों में बदला रूटीन। जनवरी में झारखंड दौरे पर जाएंगे Bihar के CM. Weavers of hope documentary film ने जीता UNESCO पुरस्कार। विश्व कप 2023 फाइनल की पिच को आईसीसी ने दी रेटिंग। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। गांव में कम रेट में मिलेगा high speed internet. Bharat Sanchar Nigam limited के द्वारा अब गांव में भी इंटरनेट की सुविधा बढ़ाने के लिए एक नई योजना की शुरुआत की गई है, जिसके तहत अब गांव में फाइबर केबल के माध्यम से ब्रॉडबैंड कनेक्शन बांटकर महज ढाई सौ रुपए में इंटरनेट सुविधा एवं कॉलिंग पूरी तरह फ्री कर दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुविधा के तहत पाँच सौ रुपए में इंटरनेट के साथ कॉलिंग की सुविधा फ्री में दी जाएगी। वहीं इसके अलावा बीएसएनएल की ओर से दी जाने वाली ब्रॉडबैंड की सुविधा में उपभोक्ताओं को लगभग 100 एमबीपीएस की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इस बात की जानकारी बीएसएनएल के मुख्य महाप्रबंधक देवेंद्र सिंह के द्वारा दी गई है। उन्होंने कहा कि अब बेसिक टेलीफोन के बदले एफटीएफ फाइबर कनेक्शन दिए जाएंगे और इसके साथ ही सरकारी व गैर सरकारी कार्यालयों से भी कनेक्शन बदले जाएंगे। KK Pathak ने दी राहत, सरकारी विद्यालयों में बदला रूटीन। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा राज्य के सभी सरकारी स्कूलों के लिए जारी किए गए रूटीन में कुछ बदलाव कर राहत देने का काम किया गया है। दरअसल अब आठवीं घंटी खेल की होगी। इस संशोधित समय सारणी को Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा माध्यमिक, प्राथमिक व राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद के निदेशक को भेज दिया गया है। बता दें कि संशोधित समय सारणी के अनुसार माध्यमिक यानी कि कक्षा नौ व दस तथा उच्च माध्यमिक यानी कि कक्षा ग्यारह व बारह के विद्यार्थी आठवीं घंटी में खेल या बागवानी से संबंधित गतिविधि करेंगे। वहीं कक्षा एक से आठ के विद्यार्थी आठवीं घंटी में इंडोर व आउटडोर खेल में सहभागी बनेंगे। वहीं इसके अलावा पुस्तकालय में पढ़ाई के लिए भी घंटी अलग से निर्धारित की गई है। Bihar में कई ट्रेनों का परिचालन रद्द तो कई के रूट बदले। लखनऊ रेल मंडल में दोहरीकरण को लेकर हो रहे नॉन इंटरलॉकिंग के कार्य को लेकर रेलवे के द्वारा Bihar के कई ट्रेनों के परिचालन को रद्द कर दिया गया है, तो वहीं कई ट्रेनों के रूट भी बदले गए हैं। बता दें कि जिन ट्रेनों के परिचालन को रद्द किया गया है उनमें गाड़ी संख्या एक चार शून्य एक सात Raxaul Anand Vihar terminal Sadbhavna express, गाड़ी संख्या एक चार शून्य एक आठ Anand Vihar terminal Raxaul Sadbhavna express, गाड़ी संख्या एक तीन पाँच शून्य नौ आसनसोल गोंडा एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या एक तीन पाँच एक शून्य गोंडा आसनसोल एक्सप्रेस, गाड़ी संख्या शून्य नौ चार छह पाँच अहमदाबाद दरभंगा स्पेशल और गाड़ी संख्या शून्य नौ चार छह छह दरभंगा अहमदाबाद स्पेशल के नाम शामिल हैं। वहीं इसके अलावा कई ट्रेनों के परिचालन के रूट को भी बदल दिए गए हैं। Weavers of hope documentary film ने जीता यूनेस्को पुरस्कार। Bihar के दक्षिण Bihar केंद्रीय विश्वविद्यालय के मास कम्युनिकेशन और मीडिया विभाग के छात्रों के द्वारा बनाई गई documentary film weavers of hope को यूनेस्को पुरस्कार दिया गया है। बता दें कि यह फिल्म शहर के पटवा टोली के बुनकरों के जीवन पर आधारित है। इस बारे में विश्वविद्यालय के जनसंपर्क अधिकारी मोहम्मद मुद्दसीर आलम के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि यह प्रतियोगिता United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation और Commonwealth Media Centre for Asia द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया गया था। वहीं इस फिल्म को विशेष पुरस्कार और नगद पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ऐसे में विद्यार्थियों की इस उपलब्धि पर उन्हें विश्वविद्यालय के कुलपति के द्वारा बधाई दी गई है।
पटना एयरपोर्ट से हर दूसरे मिनट विमानों की शुरू होगी आवाजाही। बीते दिन से पटना एयरपोर्ट पर नए एटीसी टावर और टेक्निकल ब्लॉक का इस्तेमाल किया जाने लगा है और पुराने एटीसी टावर और टेक्निकल ब्लॉक को इस्तेमाल को बंद कर दिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी एयरपोर्ट निदेशक अंचल प्रकाश के द्वारा दी गई है। मालूम हो कि नए एटीसी टावर की ऊंचाई पहले की अपेक्षा अधिक है और इसका आकार भी बड़ा है। साथ ही इससे जुड़े नए टेक्निकल ब्लॉक में सीएनएस से संबंधित अत्याधुनिक उपकरण लगे हैं। इसके कारण विमानों को उतरने और उड़ने में अब अधिक सहूलियत होगी और पहले दो फ्लाइट ऑपरेशन के बीच चार से पांच मिनट का गैप होता था, जबकि अब दो से तीन मिनट के गैप पर भी फ्लाइट ऑपरेशन संभव हो पाएगा। Bihar प्राथमिक शिक्षक संघ ने KK Pathak को दी चेतावनी। Bihar की शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए इन दिनों शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak की ओर से कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं, जिस वजह से शिक्षक संघ में नाराजगी देखी जा रही। बता दें कि इसी को लेकर Bihar राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के कार्यालय में अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षक संघ के राष्ट्रीय महासचिव कमलाकांत त्रिपाठी के द्वारा कहा गया कि KK Pathak के द्वारा प्रतिदिन जारी किए जा रहे तुगलकी फरमान और शिक्षकों पर की जा रही कार्रवाई को सरकार यदि शीघ्र वापस नहीं लेती है तो अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षक संघ के निर्देशानुसार Bihar राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ 10 दिसंबर को होने वाले संघ की बैठक में बड़े आंदोलन की घोषणा करेगी। उन्होंने कहा कि अगर सरकार इस तरह से शिक्षकों के साथ दमनात्मक कार्रवाई करेगी तो मजबूरन शिक्षकों को सड़क पर उतरना पड़ेगा। इसकी सारी जिम्मेवारी राज्य सरकार की होगी। उनतालीस दैनिक वेतन कर्मियों को काम से हटाया गया। परीक्षा बोर्ड के सचिव के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि Bihar मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड पटना में अस्थायी रूप से तैनात उनतालीस दैनिक वेतन कर्मी को काम से हटा दिया गया है। बता दें कि उनतालीस दैनिक वेतन कर्मी में से तेईस सहायक, दो लेखा सहायक, एक तकनीकी सहायक, नौ अनुसेवक और चार स्वीपर शामिल है। उन्होंने बताया कि उनतालीस पदों पर बिना किसी विज्ञापन निकाले और बिना आरक्षण रोस्टर के ही बिना गठित समिति की अनुशंसा के अस्थायी रूप से दैनिक वेतन के आधार पर इन कर्मियों को रखा गया था। मालूम हो कि यह निर्णय 6 दिसंबर को आयोजित कार्यकारिणी समिति की ग्यारहवीं बैठक में इस पर हुई चर्चा में लिया गया था। जनवरी में झारखंड दौरे पर जाएंगे Bihar के सीएम। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि इसी कड़ी में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी झारखंड दौरा पर जाने वाले हैं। बता दें कि सीएम नीतीश अगले महीने यानी कि जनवरी में झारखंड दौरे पर जाएंगे। इसको लेकर पार्टी की तरफ से तैयारियां शुरू कर दी गई है। वहीं इस बात की जानकारी झारखंड जेडीयू के सभी पार्टी पदाधिकारी को भी दे दी गई है। मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सत्रह जनवरी को झारखंड के दौरे पर रामगढ़ जाएंगे। मालूम हो कि इस दौरान नीतीश कुमार के इस कार्यक्रम का नाम नीतीश जोहार रखा गया है। बताया गया कि पार्टी मजबूती के साथ आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव में उतरेगी। Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर Bihar सरकार को केंद्र की सभी शर्तें मंजूर। राज्य के दरभंगा में होने वाले एम्स निर्माण को लेकर नए प्रस्ताव को राज्य सरकार के द्वारा केंद्र सरकार को सौंप दिया गया है। बता दें कि Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा राज्य के नए प्रस्ताव को लेकर दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के सचिव सुधांशु पंत को सौंप दिया गया है। मालूम हो कि इस नए प्रस्ताव में राज्य सरकार के द्वारा केंद्र सरकार के सभी शर्तों को स्वीकार कर लिया गया है, जिसमें Darbhanga AIIMS को फोर लेन को कनेक्टिविटी से जोड़ा जाना है। साथ ही यहाँ पर जमीन का समतलीकरण और बिजली और पानी की आपूर्ति बहाल की जानी है। बता दें कि केंद्र सरकार से राज्य सरकार के द्वारा यह भी अनुरोध किया गया है कि वह दरभंगा में नई डिजाइन का एम्स निर्माण कराएं जो स्थानीय जरूरतों को पूरा करे। मालूम हो कि फिलहाल Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर फिलहाल एक सौ नवासी एकड़ जमीन चिन्हित की गई है। गोपालगंज में भारी मात्रा में देशी और विदेशी शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सामने आते रहते हैं। हालांकि इन पर उत्पाद विभाग की ओर से नकेल कसने के लिए कई कोशिशें की जा रही हैं। इसी कड़ी में उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा वाहन जांच के दौरान Bihar के गोपालगंज के कुचायकोट थाना के जलालपुर रोड पर शक के आधार पर यूपी से आ रही एक बोलेरो की तलाशी लेते हुए बोलेरो की छत के भीतर और बैकलाइट के अंदर छुपाकर रखी गई एक हजार छह सौ पैंसठ पीस देशी शराब व एक सौ दस पीस विदेशी शराब बरामद की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस दौरान एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान यूपी के कुशीनगर जिले के तरैया सुजान थाने के जवही नरेंद्र गांव का सतेंद्र यादव के रूप में किया गया है। फिलहाल इस मामले की जांच चल रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद अधीक्षक राकेश कुमार के द्वारा दी गई है। मीठी बातों का जाल कर सकता है आपका अकाउंट खाली। इन दिनों साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में हमें इनसे बचने के लिए सावधान रहने की जरूरत है। बता दें कि Bihar सरकार के सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के द्वारा आईपीआरडी Bihar के तहत एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है कि हमें हनी ट्रैप से सावधान रहने की जरूरत है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हनी ट्रैप दो शब्दों को मिलाकर बनाया गया है, हनी और ट्रैप, जिसमें हनी का मतलब होता है शहद और ट्रैप का मतलब होता है जाल। ऐसे में इस हनी ट्रैप का मतलब हुआ एक ऐसा जाल जिसमें खूबसूरत युवतियां, हाई प्रोफाइल लोग, दुकानदार, युवा एवं प्रौढ़ व्यक्तियों को कॉल, वीडियो कॉल या व्हाट्सएप वीडियो कॉल के माध्यम से उन्हें शिकार बनाती हैं और उनसे मोटी रकम वसूल लेती हैं। ऐसे में कभी भी किसी अनजान वीडियो कॉल को रिसीव ना करें। वहीं ऐसी शिकायतें करने के लिए हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य पर संपर्क करें। पटना हाईकोर्ट ने लैब तकनीशियनों को लेकर दिया बड़ा फैसला। बीते दिन पटना हाईकोर्ट के द्वारा राज्य में कार्य कर रहे लैब तकनीशियनों को लेकर एक बड़ा फैसला लिया गया है। दरअसल पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस विनोद चंद्रन और जस्टिस राजीव रॉय की खंडपीठ के द्वारा दायर कई याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए वर्ष दो हज़ार पाँच से अनुबंध पर काम कर रहे लैब तकनीशियनों को लेकर फैसला सुनाते हुए आदेश को सुरक्षित रख लिया गया था। वहीं बीते दिन इस मामले पर फैसला सुनाते हुए कहा गया कि Bihar के विभिन्न सरकारी अस्पतालों में वर्ष दो हज़ार चौदह में बने नए कैडर नियम के बाद लैब तकनीशियन महज अनुभव के आधार पर अपने पदों पर नहीं बने रह सकते हैं। पद पर बने रहने के लिए इनके पास Bihar सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान द्वारा प्रस्तावित प्रयोगशाला में डिप्लोमा का वांछित योग्यता होना अनिवार्य है। बता दें कि हाईकोर्ट की ओर से यह फैसला Bihar कर्मचारी चयन आयोग द्वारा दायर अपील पर लिया गया है।
तेजस्वी यादव की शादी की सालगिरह मनाने पटना से रवाना हुआ लालू परिवार। 9 दिसंबर Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपनी शादी की दूसरी सालगिरह मनाने वाले हैं। बता दें कि इनकी शादी 9 दिसंबर को वर्ष 2021 में हुई थी। ऐसे में वह अपनी शादी की दूसरी सालगिरह पर तिरुमला तिरुपति जा रहे हैं, जहां वे भगवान वेंकटेश की पूजा अर्चना कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। मालूम हो कि तिरुमला तिरुपति देवस्थानम देश के सबसे अमीर मंदिरों में से एक है। बता दें कि आज यानी कि शुक्रवार को तेजस्वी यादव की शादी की सालगिरह मनाने को लेकर लालू यादव, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, पत्नी राजश्री, बेटी कात्यायनी, तेज प्रताप यादव सभी पटना से तिरुपति के लिए रवाना हो गए हैं, जहां वे शनिवार यानी कि कल भगवान के दर्शन करेंगे। विश्व कप 2023 फाइनल के पिच को आईसीसी ने दी रेटिंग। 19 नवंबर 2023 को खेले गए आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल मुकाबले को लेकर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के द्वारा पिच को लेकर अपनी रेटिंग जारी कर दी गई है। बता दें कि यह मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया था। वहीं अब इस पिच को आईसीसी के द्वारा रेटिंग देते हुए औसत करार दिया गया है। वहीं इसके अलावा आईसीसी के द्वारा ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका के बीच कोलकाता के ईडन गार्डन में खेले गए दूसरे सेमीफाइनल की पिच को भी औसत करार दिया गया है। बता दें कि फाइनल मुकाबले के पिच को मैच रेफरी एंडी पाइक्रॉफ्ट ने एवरेज रेटिंग दी, जबकि आउटफील्ड को अच्छा बताया। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया और प्रोटियाज के बीच हुए मुकाबले के पिच को मैच रेफरी जवागल श्रीनाथ के द्वारा औसत बताया गया, तो वहीं आउटफील्ड को बेहतर बताया गया है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव एक दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव आठ छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव छह आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव चार तीन रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो दो रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर फिलहाल कितनी एकड़ जमीन चिन्हित की गई है? ऑप्शन ए एक सौ नवासी एकड़, ऑप्शन बी एक सौ निन्यानवे एकड़, ऑप्शन सी दो सौ नवासी एकड़, ऑप्शन डी तीन सौ नवासी एकड़। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक सौ नवासी एकड़। अगला सवाल, Bihar मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड पटना में अस्थायी रूप से तैनात कितने दैनिक वेतन कर्मी को काम से हटा दिया गया है? ऑप्शन ए अठारह, ऑप्शन बी अट्ठाईस, ऑप्शन सी उनतालीस, ऑप्शन डी चालीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उनतालीस। अगला सवाल, सीएम नीतीश कुमार कब झारखंड दौरे पर जाने वाले हैं? ऑप्शन ए पांच जनवरी 2024, ऑप्शन बी दस जनवरी 2024, ऑप्शन सी पंद्रह जनवरी 2024, ऑप्शन डी सत्रह जनवरी 2024।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 17 जनवरी 2024। अगला सवाल, साइबर अपराध से जुड़े मामलों को लेकर किस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर शिकायत की जा सकती है? ऑप्शन ए शून्य पाँच दो शून्य, ऑप्शन बी एक नौ तीन शून्य, ऑप्शन सी एक पाँच दो शून्य, ऑप्शन डी एक सात दो चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एक नौ तीन शून्य। अगला सवाल, आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल मुकाबला किस स्टेडियम में खेला गया था? Option A Lal Bahadur stadium, option B Chidambaram stadium, option C Narendra Modi stadium, option D Moeen ul Haq stadium. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी स्टेडियम। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सिकंदर कुमार, रमन कुमार, राहुल कुमार, करण कुमार, अभिरंजन कुमार, संजीव कुमार शाहू, दिलीप मंडल मंसारा, प्रदीप कुमार, सुजीत कुमार, गोनर शर्मा, धीरज कुमार, रूपा कुमारी, अरविंद कुमार, विजेंद्र सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र का प्रसिद्ध मंदिर कौन सा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।